Welcome guys, welcome back to your own channel options guide. तो स्वागत है आपका एक और शानदार डेली मार्केट वीडियो में। लास्ट वीक क्या हुआ मार्केट में, हमें कंटिन्यूस डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। लास्ट पूरा वीक हर दिन मार्केट में हमें मेजर फॉल देखने को मिला। और अगर आपने हमारी लास्ट वीकेंड वाली वीडियो देखी होगी तो एग्जैक्टली यही हमने डिस्कस भी किया था कि अब मार्केट यहाँ से हमें अपसाइड जाती हुई नहीं दिखती है। यहाँ हमारे लिए मार्केट का टॉप बन चुका है। कॉल्स में हम कोई भी एंट्री नहीं करेंगे, हमें यहाँ मार्केट में फॉल दिखता है और एग्जैक्टली आप पूरा वीक देखेंगे वैसे ही मार्केट देखने को मिली है। ये सारी रिसर्च भी मैंने आपके साथ शेयर की थी कि क्यों मुझे लगता है मार्केट का यहाँ टॉप बनेगा, क्यों यहाँ से रिवर्सल आना चाहिए, सारी चीज़ों की बहुत ही डिटेल में बात की थी। और आप देख सकते हैं मैजिकली मार्केट ने हमारे सेटअप पे वर्क किया। इस वीडियो में सिमिलर नेक्स्ट वीक के लिए सेटअप जानेंगे कि अब क्या करना है। मार्केट में ऑलरेडी काफ़ी डिसेंट फॉल देख चुके हैं, तो क्या यहाँ से फॉल आ सकता है और अगर आ सकता है तो कहाँ तक और फिर कहाँ से दोबारा रिवर्सल प्ले हो सकता है, सारी चीज़ों की बहुत ही डिटेल में बात करने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले अगर आप चैनल पे नए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब ज़रूर कर ले, क्योंकि इससे बेटर एनालिसिस आपको गारंटीड नहीं मिल सकता। ये हम मोर देन थ्री ईयर से प्रूव कर रहे हैं, तो सब्सक्राइब ज़रूर कर ले और वीडियो अच्छे लगे तो लाइक भी कर देना। चलिए अब एनालिसिस पार्ट पे आते हैं। लास्ट वीक क्या हुआ क्लियरली आप देख सकते हैं, टॉप से डेली मार्केट में सिर्फ फॉल देखने को मिला है। मिड में एक ट्रेंड लाइन थी, उसका भी ब्रेकडाउन मिला। जैसे ही तो हमने बताया था कि फर्दर डाउनफॉल आएगा, ये कंटिन्यू रहेगा और वही डाउनफॉल हमें देखने को मिल रहा है अभी मार्केट में। अब एक चीज़ जो हमारी फिबोनाची वाली वीडियो थी, वहाँ मैंने बहुत डिटेल में आपको बताया था कि क्यों मुझे ये टारगेट दिखता है 20,150। अगर हो सकता है आप में से कुछ लोगों ने वो वीडियो मिस कर दी हो, एक बार मैं थोड़ा ओवरव्यू दे देता हूँ, बैकग्राउंड दे देता हूँ कि कहाँ से मैंने निकाला था कि ये मार्केट में टॉप बनेगा और यहाँ से रिवर्सल आएगा और क्यों हमने पहले यहाँ तक बुलिश मार्केट बताई थी आपको, एक बार देख लेते हैं। अब ये देखिए, ये फिबोनाची हमने मार्क किया हुआ है, ठीक है। फिबोनाची कैसे मार्क होता है, किसी भी ट्रेंड के टॉप और बॉटम को आप कनेक्ट करते हो तो फिबोनाची लेवल्स मिलते हैं आपको। अब इसके बारे में बहुत डिटेल में फिबोनाची वाली वीडियो में आप जाके चेक कर सकते हैं। आई बटन पे मैं फिर से लिंक दे दूंगा जिन लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी है। एंड अगर आपका कोई भी डाउट है फिबोनाची में, मैंने आपको कहा था उस वीडियो पे जाके कमेंट कर दो, इस वीकेंड ही वो सारी क्वेरीज मैं आपको एक सेपरेट वीडियो में आंसर कर दूंगा। अब देखिए फिबोनाची मार्क कैसे होता है। सबसे पहले किसी भी ट्रेंड के टॉप और बॉटम को, जैसे ये ट्रेंड था कंटिन्यूस हमें मार्केट में एक फॉल देखने को मिला, तो इस ट्रेंड के टॉप और बॉटम को हम कनेक्ट करते हैं, उसके बाद हमें मार्केट में लेवल्स मिलते हैं। तो अब जैसे ही ये जो हंड्रेड परसेंट वाला लेवल है, ये सारे परसेंटेजेस में है लेवल, जैसे ही हंड्रेड परसेंट लेवल ब्रेक हुआ, ठीक है, पहले तो हंड्रेड परसेंट पे मार्केट ने रेजिस्टेंस फेस की, लेकिन जैसे ही ये ब्रेक हुआ, यहाँ पे लेवल ऑलमोस्ट 18,860 के आसपास था।
जैसे ही ये लेवल ब्रेक हुआ डायरेक्टली फिबोनाची का टारगेट यहाँ निकल के आता है 20,150 पे। इसीलिए मैंने पहली चीज़ आपको कहा था कि अब यहाँ से बहुत बड़ा बुल रन आने वाला है। सब लोग यहाँ पे आपको डरा रहे थे, आपको याद होगा कि नहीं यहाँ से दोबारा रिवर्सल आ जाएगा, मार्केट क्रैश कर जाएगी, हर डिप में डरा रहे थे। इनफैक्ट यहाँ पे भी एक टॉप बना था, वहाँ से भी काफ़ी डिसेंट फॉल आया था, लेकिन इस फॉल में भी मैंने आपको कहा था डरना नहीं है, अभी तक हमारा टारगेट अचीव नहीं हुआ है मार्केट में। मार्केट को एटलीस्ट 20,150 तक आना ही है। और ये रिसर्च आप देख सकते हो मैंने टू मंथ्स पहले ही आपके साथ शेयर कर दी थी। और मैं जनरली कंफर्मेशंस में बिलीव करता हूं कि एक जगह लेवल मिल रहा हो तो वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन मल्टीपल जगह सेम लेवल मिल रहा हो तो वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। सेम फिबोनाची के थ्रू यहाँ तो हमें पता लग ही रहा है कि टॉप यहाँ पे बनने वाला है और मार्केट ने वो प्रूव भी किया है। अगर हम सेम फिबोनाची के थ्रू प्रीवियस ट्रेंड को भी एनालाइज करें, जो हमारा कोविड वाला ट्रेंड था, कोविड के टॉप और बॉटम को कनेक्ट करें, तो वहां पे भी आप देख सकते हो। पहली चीज, मार्केट में जो अभी लेवल है, जो अभी पहले वाला ट्रेंड मैंने आपको दिखाया था, इस वाले ट्रेंड में आप लेवल देखो क्या है, 1.618, यानी 161.8%। और जो अभी हम चार्ट स्टडी कर रहे थे, आप यहां पे भी देखो, कोविड के क्रैश के बाद जब रैली आई थी, ये 100% वाला मार्क था। जैसे ही इसका ब्रेकआउट मिला हम कहां तक आए, 161.8% तक। और उस टाइम भी उस लेवल पे मार्केट ने वर्क किया था, बहुत टाइम स्पेंड किया था, वहां रेजिस्टेंस फेस की थी। इसके अलावा इसके बाद जो डायरेक्टली लेवल निकल के आता है वो पता है क्या है, ये है हमारी डुअल कंफर्मेशन, जो हमें फिर से वही लेवल बता रही है ऑलमोस्ट। यहाँ पे लेवल है 20,190, तो बहुत नियर बाय में, सिर्फ 40 पॉइंट्स में। तो 20,150 से 20,190 ये रेंज मेरे लिए बहुत मेजर रेजिस्टेंस थी, क्योंकि यहाँ डुअल रेजिस्टेंस है। फिबोनाची वर्क करता है, पहले भी मैंने आपको चार्ट्स पे दिखाया है और इस बार भी आप देख सकते हो। और ये रिसर्च ही मैंने आपके साथ शेयर की थी कि इसीलिए मुझे इसके अबव मार्केट जाती हुई नहीं दिखती है और यहाँ से रिवर्सल एक्सपेक्टेड है। और ऑलरेडी ऑलमोस्ट 500 पॉइंट्स का फॉल हम मार्केट में देख चुके हैं। तो लोग कहते हैं ना मार्केट में टॉप बॉटम फाइंड नहीं होते हैं, सब कुछ होता है पर उसके लिए प्रॉपर रिसर्च लगती है। लेकिन अब लास्ट वीक हो चुका है, ठीक है, गजब का फॉल ऑलरेडी हम मार्केट में देख रहे हैं। आगे क्या एक्सपेक्टेड है वो एक बार डिस्कस कर लेते हैं। इंट्राडे मार्केट पे भी आएंगे, लेकिन पोजिशनली समझो, पोजिशनल ट्रेंड जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। यहां से हम हर बार बुलिश थे, इनफैक्ट 19,500 से क्लियर कट हम बुलिश थे और वहां से स्ट्रेट फॉरवर्ड रैली आई, ठीक है, मोर देन 600 पॉइंट्स की। फिर हमने टॉप पे आपको एग्जिट करने को कहा और बिल्कुल कहा यहाँ पे कॉल्स को होल्ड करना ही नहीं है, और वहां से आप पुट्स में भी बहुत अच्छा प्रॉफिट बना सकते थे। अब अगर करंट मार्केट की बात करें, देखो immediate most important support next week के लिए होगा 19,500। यहीं से ही हमने पूरी रैली कैच की थी रिसेंट टाइम में, जो उससे पहले दो वीक थी जो रैली कैच की थी।
और जो रेजिस्टेंस लेवल है अब मार्केट में वो है 19,920। अब ये लेवल कहाँ से आ रहा है? ये आ रहा है इस ट्रेंड लाइन से। और इतना जल्दी हम इस टॉप को अब ब्रेक नहीं करने वाले हैं। 20,150 लेवल है, 20,190 लेवल है, यहाँ पे बहुत मेजर रेजिस्टेंस है। ऐसा नहीं होगा कि एक बार डिप आ गया और सडनली इसे ब्रेक कर देंगे, नहीं, मार्केट को अभी टाइम लगेगा, मार्केट दोबारा बाउंस भी कर सकती है, लेकिन इस रेजिस्टेंस पे पहली बार या दो टाइम में मार्केट ब्रेक नहीं कर पाएगी। Major resistance at least market third attempt में ब्रेक कर पाती है। तो अगर दोबारा भी यहाँ तक बाउंस करते हैं ना, फिर से वहाँ से डिप एक्सपेक्टेड है। अभी भी ये एक मेजर रेजिस्टेंस है, एटलीस्ट थर्ड टाइम जब हम इसे टेस्ट करेंगे तब चांसेस है कि मार्केट इसे ब्रेक करे। लेकिन अभी रिसेंटली इसके अलावा मार्केट में हमें टॉप बनता हुआ नहीं दिखता है, मार्केट में मेजर रेजिस्टेंस फिर से यही लेवल होगा। तो सिंपल सेटअप है, मोस्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट 19,500। अभी मार्केट फॉल कर रही है, यहाँ तक फॉल कर सकती है और फिर मार्केट में यहाँ से फिर से दोबारा ट्रेंड डिसाइड होगा। अगर फिर से आपको रिवर्सल प्ले करना है ना, डिप को बाय करना है, तो अब वो आपको 19,500 के आसपास करना है, ठीक है। नेक्स्ट वीक के लिए most important support 19,500, resistance upside मैंने आपको बताई दी है, मैक्सिमम मेजर लेवल 20,150 है। ये पहले किसी को नहीं दिखा था, अब सबको दिखेगा क्योंकि टॉप बन गया है ना, लेकिन हम आपको लेवल्स बनने से पहले बताते हैं। ये है पोजिशनल लेवल्स और पोजिशनल आउटलुक। अब इंट्राडे पे आ जाते हैं भाई, पोजिशनल सेटअप तो क्लियर है निफ्टी का। इंट्राडे क्या हुआ और आगे मंडे क्या करना है। अब सबसे पहले निफ्टी देखो, बहुत ही वाइल्ड मूव थे। पहली चीज़ देखो 19,750 के आसपास ओपनिंग हुई, सडन डाउनफॉल 19,670 तक ऑलमोस्ट आए, फिर यहाँ से रिवर्सल 19,800 तक टॉप और फिर वहाँ से फिर से डाउनफॉल 19,670 तक, फिर डे एंड में आ गए। तो बहुत ही वाइल्ड मार्केट थी। और वाइल्ड का एक और रीज़न था, कैंडल्स के साइजेस बहुत बड़े थे। डेली ऐसी बड़ी कैंडल्स नहीं बनती है, एक दो दिन में बड़ी कैंडल बन जाती है, लेकिन फ्राइडे का दिन ऐसा था पूरा दिन ही बहुत बड़ी कैंडल्स बन रही थी। अब यहाँ पे कैंडल के साइजेस देखो, कितनी बड़ी कैंडल है, सडन मूव थे। ऐसा भी नहीं था कि बहुत बड़ा कोई ट्रेंडिंग डे था। ओवरऑल 130 पॉइंट्स की रेंज में मार्केट ने टाइम स्पेंड किया है, लेकिन मूव बहुत ही फास्ट थे। आप दोनों साइड देखोगे मार्केट में बहुत शार्प मूव है। ट्रेड्स की अगर बात करें तो निफ्टी में, bank nifty में दोनों में ही ज़्यादा ट्रेड्स नहीं मिले। क्यों? क्योंकि हम जनरली ब्रेकआउट और कंफर्मेशन पे एंट्री करते हैं, ठीक है। और जो ब्रेकआउट कंफर्मेशन वाली कैंडल्स थी ना, वो बहुत बड़ी थी, तो इसलिए किसी भी डायरेक्शन में ट्रेड्स बनाना ज़्यादा पॉसिबल नहीं था। इंट्राडे लेवल्स ने फिर भी वर्क किया है, टॉप लेवल पे लगा है, बॉटम लेवल पे लगा है, लेकिन ट्रेड्स बनाना मुश्किल था क्योंकि इतनी बड़ी कैंडल्स में ना एंट्री मिस हो जाती है जनरली। इसीलिए बहुत लिमिटेड ट्रेड्स थे फ्राइडे, बहुत ज़्यादा ट्रेडिंग के मौके नहीं मिले। और ये ऐसा हुआ क्यों? ठीक है, नॉर्मली ऐसा एक्सपायरीज में होता है, सडनली किसी भी साइड मूव आता है, लेकिन ऐसा हमें क्यों देखने को मिला? क्योंकि फ्राइडे सेंसेक्स की एक्सपायरी थी और सेंसेक्स का अगर आप चार्ट देखोगे तो वहाँ बहुत ही बड़े मूव्स देखने को मिले हमें, स्पेशली ऑप्शंस में।
फाइव टाइम्स भी हुए हैं ऑप्शंस, टेन टाइम्स भी हुए हैं और इनफैक्ट जीरो भी बहुत जल्दी हुए हैं। तो बहुत वाइल्ड मूव देखने को मिले हमें सेंसेक्स की एक्सपायरी में इस बार, इसीलिए उसकी वजह से हमें निफ्टी में भी ऐसे मूव्स देखने को मिले। ठीक है, तो ये इंट्राडे मार्केट थी, सिमिलर बैंक निफ्टी की भी मार्केट थी। हमें इंट्राडे में क्या देखने को मिला आप देखिए, मॉर्निंग में कितनी बड़ी कैंडल है, देखिए फोर्टी फोर सेवन हंड्रेड पे ओपन होते हैं, इतनी बड़ी कैंडल, एक सिंगल कैंडल 200 पॉइंट्स की बन रही है। उसके बाद सडनली मार्केट में फिर डिप कर जाते हैं, फिर बड़ी कैंडल्स बन रही है। यहाँ से फिर बाउंस में आप देखो ऑलमोस्ट 45,000 तक आए, वहाँ टॉप बना, फिर वहाँ से डाउनफॉल। तो दोनों साइड वाइल्ड मूव्स आए, बहुत शार्प मूव्स थे और ट्रेड बनाना मुश्किल था। फ्राइडे का दिन ट्रेडिंग के लिए मुश्किल था कि बहुत सडन मूव थे। अगर आप किसी गलत डायरेक्शन में हो ना तो आपके एसएल बहुत ही जल्दी एक सिंगल कैंडल में हिट हो सकते थे। देखो slow and steady market move करे ना, वहाँ अच्छे से ट्रेड्स बन जाते हैं, लेकिन इतनी शार्प कैंडल्स बनी जहाँ एक एक कैंडल bank nifty में हंड्रेड वन फिफ्टी पॉइंट्स की बन रही है, वहाँ ट्रेड बहुत मुश्किल हो जाते हैं। इसलिए फ्राइडे का दिन मुश्किल था ट्रेडिंग के लिए। स्लो मूव आए, मार्केट आपको एंट्री का टाइम दे, सारी चीज़ें आप एनालाइज कर सकते हैं तो अच्छे से ट्रेड्स बनते हैं। लेकिन इतनी बड़ी कैंडल्स में आप सडनली देखते हो मार्केट आधा टारगेट तो पहले ही अचीव कर चुकी है, अब क्या करें, एसएल बड़े हो जाते हैं, इसीलिए मुश्किल था फ्राइडे का दिन। अब एग्जैक्टली मंडे क्या करना है वो जान लेते हैं। पहले निफ्टी की ही बात करते हैं। पोजिशनल सेटअप ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। इंट्राडे क्या करना है, देखो अभी गिफ्ट निफ्टी बता रहा है गैप डाउन ओपनिंग हो सकती है, तो गैप डाउन ओपनिंग में क्या करना है, फ्लैट ओपनिंग में क्या करना है, सारी चीज़ें डिस्कस कर लेते हैं। इमीडिएट जहां पे क्लोजिंग आई है उसके अकॉर्डिंग सपोर्ट है 19670, उसके बाद 19600, उसके बाद 19560 और 19500 लेवल। ठीक है, अपसाइड रेजिस्टेंस यहाँ पे 19700, 19750 और फिर 19,800 जहां ऑलमोस्ट मार्केट का टॉप भी बना था फ्राइडे। अब गैप डाउन ओपनिंग दिख रही है तो हो सकता है हम 19600 के आसपास कहीं ओपन हो, तो उसके बाद हमें इसी लेवल को वॉच आउट करना है कि अगर 19600 लोअर साइड ब्रेक होगा तो मार्केट में ये फॉल कंटिन्यू रहेगा, पुट्स में एंट्री, और ये दोनों लोअर साइड लेवल्स हैं जो हमारे टारगेट्स होने वाले हैं अगर 19600 को मार्केट ब्रेक कर देती है। क्या हम रिवर्सल प्ले कर सकते हैं 19600 से? कर सकते हैं। ठीक है, कैसे कर सकते हैं एक बार समझ लो। रिवर्सल वाले ट्रेड हैं, काफ़ी बार फिर से डाउट आते हैं तो एक बार फिर से आंसर कर देता हूँ। रिवर्सल वाले ट्रेड कैसे बनते हैं। जैसे यहाँ मार्केट में कंटिन्यूस फॉल आ रहा है, फॉर एग्जांपल हमारा सपोर्ट है 19670, मार्केट कैंडल से लेवल को टेस्ट करे और कैंडल लेवल के अबव क्लोज हो जाए, कलर मैटर नहीं करता है, सिर्फ कैंडल लेवल के अबव क्लोज हो रही है यानी मार्केट उस लेवल पे सपोर्ट ले रही है और आप यहां से रिवर्सल प्ले कर सकते हैं, कॉल्स में एंट्री कर सकते हैं अगर सिमिलर मूव हमें 19600 पे मिलता है। तो ओपनिंग के बाद 19600 बहुत इंपॉर्टेंट होगा। मार्केट ने इसे होल्ड किया, टेस्ट किया, होल्ड कर लिया तो रिवर्सल प्ले कर सकते हैं। टेस्ट किया और ब्रेकडाउन कर दिया और उसकी कंफर्मेशन दे दी तो फिर मार्केट में फर्दर फॉल आएगा और आपको पुट्स में एंट्री करनी है। होल्ड किया, तो कॉल्स में एंट्री, डायरेक्टली ब्रेक कर दिया कंफर्मेशन के साथ तो पुट्स में एंट्री। फर्दर लेवल्स हैं ही आपके पास जो आपके टारगेट होंगे। ये बात हुई अगर मार्केट होल्ड करती है लेवल को। अगर हमें ट्रेंडिंग रैली चाहिए तो कहाँ से आ सकती है? मान लो मार्केट 19600 तक गई ही नहीं, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है, अभी गैप डाउन ओपनिंग दिख रही है, ऑलमोस्ट फ्लैट ओपनिंग हो जाए, फिर हमारे लिए जो कॉल का ट्रेड बनेगा वो बनेगा 19700 से। कि अगर 19700 को अपसाइड ब्रेक करती है मार्केट इंट्राडे में तो आपको कॉल्स में एंट्री करनी है, टारगेट 19750 और 19800। ये सिंपल निफ्टी का सेटअप है मंडे के लिए। अब बैंक निफ्टी देख लेते हैं एक बार, चलिए पहले इंट्राडे सेटअप देखते हैं फिर पोजिशनल सेटअप की बात करेंगे। यहाँ पे देखो लेवल्स क्या हैं। पहली चीज अपसाइड 44700, 44800 और ऑलमोस्ट जहां मार्केट का टॉप बना था फ्राइडे 45000, लोअर साइड 44,500, इनफैक्ट 450 से 500 का जोन, 44,450 से 500 का जोन, इसके बाद 44,160 से 200 का जोन। ट्रेड अब मैंने फ्राइडे के लिए भी आपको कहा था ट्रेंडिंग फॉल के लिए हम वेट करेंगे 44,450 के लोअर साइड ब्रेक होने का। तो मंडे भी सेम है, अगर मार्केट को ट्रेंडिंग फॉल देना है तो उसमें 44,450 अगर लोअर साइड ब्रेक होगा तो मार्केट में ट्रेंडिंग फॉल आएगा, तो आपको पुट्स में एंट्री करनी है और ये जोन आपका टारगेट होगा 44,160 से 200 का। यहाँ पे भी रिवर्सल वाला ट्रेड और सेम कंडीशन में बन सकता है कि अगर मार्केट इस लेवल पे आए, इस लेवल को होल्ड करे तो यहाँ से भी आप कॉल्स में एंट्री कर सकते हैं, रिवर्सल प्ले कर सकते हैं। इनफैक्ट इसी के पास हमारा पोजिशनल लेवल भी है, वो भी अभी मैं आपको पोजिशनल चार्ट पे दिखाऊंगा। लेकिन निफ्टी में भी सेम चीज़ है, डाउन साइड आए, एक लेवल है 19600, होल्ड किया तो बाउंस बैक कॉल्स में एंट्री, ब्रेक किया तो पुट्स में एंट्री। बैंक निफ्टी में भी सिमिलर है, 44,450 बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां तक आए मार्केट, फिर देखो इसे मार्केट ब्रेक कर रही है तो मार्केट कंटिन्यूस फॉल दिखाएगी, और अगर होल्ड कर ले, साइन दे, एक सिंगल कैंडल चाहिए हमें होल्ड करने के लिए, होल्ड कर ले तो कॉल्स में एंट्री, ठीक है। और एसएल क्या होता है ऐसे ट्रेड्स का, जैसे यहाँ पे इस कैंडल ने लेवल को होल्ड किया है तो यहाँ पे जब आप कॉल में एंट्री करोगे तो आपका एसएल होगा, जैसे ही कोई कैंडल लेवल के बिलो क्लोज हो जाती है वो आपका एसएल है, ठीक है। होप एसएल भी आपको क्लियर है। तो दो ट्रेड्स 44,450 से मिल रहे हैं। अगर मार्केट डाउन साइड जाती है, मान लो मार्केट डाउन साइड गई ही नहीं, डायरेक्टली अप मूव करने लगती है, तो हम वेट करेंगे 44,800 के ब्रेकआउट का। ये ब्रेक होता है लेवल्स, कॉल्स में एंट्री, टारगेट 45,000। ये सिंपल सेटअप है बैंक निफ्टी का। अब बात करते हैं बैंक निफ्टी में पोजिशनली क्या करना है। और बैंक निफ्टी में भी एग्जैक्टली मैंने आपको यहाँ टॉप पे बताया था कि एग्जिट हो जाओ, यहाँ से अपसाइड जाती हुई मार्केट हमें नहीं दिखती है। और यहाँ भी बहुत बड़ी रैली कैच की थी हमने, लास्ट वीक ही आपको बताया था 45,000 से रैली यहाँ तक, और बिल्कुल टॉप पे आपको क्लियरली कहा एग्जिट हो जाओ। क्यों? यहाँ भी टारगेट बचा था सिर्फ 70 पॉइंट्स का, bank nifty में 70 पॉइंट्स कोई मैटर नहीं करते, एक कैंडल मोर देन 100 पॉइंट्स की बन जाती है और ये वन डे टाइम फ्रेम का चार्ट है। तो टारगेट कुछ भी नहीं बचा था, बिल्कुल मेजर रेजिस्टेंस पे थे। Secondly Nifty already target achieve कर चुका था, मेजर रेजिस्टेंस पे था, तो निफ्टी में फॉल आना था तो बैंक निफ्टी भी फॉल करेगा ही, सिंपली बताया था। यहाँ भी हमने टॉप पे आपको एग्जिट कराया और उसके बाद आप देख सकते हो क्या मेजर फॉल आया, ठीक है। लेकिन अब लास्ट वीक हो चुका है, आगे क्या देखो, मोस्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट मैंने अभी भी आपको दो दिन पहले बताया था, 43,600 है। अगर मार्केट को मैक्सिमम फॉल करना है हम यहां तक कर सकते हैं, अगर ये फॉल ऐसे ही कंटिन्यू रहेगा तो मैक्सिमम यहां तक दिखता है, यहां मार्केट को लेवल को जरूर होल्ड करना चाहिए, ये एक मेजर सपोर्ट है। इमीडिएट बात करें तो 44,444 एक इमीडिएट सपोर्ट है, उसके बाद 44,160। अपसाइड रेजिस्टेंस अब 45,000 है और उसके बाद ये जोन फिर से मान लेते हैं 46,300 से 400 का। अब ट्रेड समझो, मार्केट फर्दर फॉल करती है, पहला सपोर्ट लेवल ये है, ये ब्रेक होगा, फर्दर फॉल आएगा 44,160 तक, 44,160 ब्रेक होगा तो फिर फॉल करेंगे 43,600 तक। यहां तक फॉल आ सकता है अगर ये दोनों सपोर्ट लेवल्स भी ब्रेक हुए। ये मैक्सिमम मेजर सपोर्ट है, इसके बिलो आपको पुट्स में एंट्री नहीं करनी है, ठीक है। यहां तक फॉल आए कोई दिक्कत नहीं है, यहां फिर वॉच आउट करेंगे, ये एक मेजर सपोर्ट है। प्रीवियसली भी जो रैली आई थी वो यहीं से आई थी, यहीं तक फॉल आया था, फिर यहां से बाउंस बैक। इस बार भी सेम है, अगर हम फॉल करते रहते हैं तो मैक्सिमम यहां तक फॉल एक्सपेक्टेड है, इसके बिलो हमें मार्केट जाती हुई अभी नहीं दिखती है। अपसाइड इतना कंफ्यूजिंग नहीं है, एक ही लेवल है 45,000, अपसाइड ब्रेक होगा, दोबारा मार्केट में रैली आएगी और रैली आएगी यहां तक। सिंपल क्लियर, अपसाइड एक ही लेवल है कि अगर मार्केट को दोबारा बुलिश होना है, कॉल्स में एंट्री दिलानी है आपको पोजिशनली, तो हमें 45,000 का ब्रेकआउट चाहिए और फिर ये जोन हमारा टारगेट होगा। प्रीवियसली भी ये बताया था, गजब की रैली आई थी, इस बार भी सेम सेटअप है, ये मेजर रेजिस्टेंस है, ब्रेकआउट मिलेगा तो यहाँ तक रैली करेंगे। सिंपल क्लियर सेटअप, होप सारी चीज़ें क्लियर हैं, आपने कुछ सीखा होगा इस वीडियो में, ज़रूर शेयर करें कैसी लगी आपको वीडियो। ऑप्शन चेन को हमने आज डिस्कस नहीं किया है क्योंकि ज़्यादा डाटा वहाँ क्लियरली कुछ बता नहीं रहा है। एंड फिबोनाची वाली वीडियो ज़रूर जाके चेकआउट कर लें। होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, लाइक ज़रूर कर दे। इसके अलावा चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। एंड हमारा प्रीमियम ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं जहां हम आपके साथ swing trading stock idea share करते हैं, तो उसके लिए सिंपली आप हमारे लिंक से डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। फर्स्ट कमेंट में आपको लिंक मिल जाएगा।